Hello students, students आज हम Class 9 का ही कंसेप्ट जो है Polynomials का वो अंडरस्टैंड करेंगे। Polynomials में देखिए ये एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है, तो सबसे पहले तो हमको कंसेप्ट्स जानने ज़रूरी हैं। तो इक्वेशन मैंने लास्ट वीडियो में I told you what is equation, तो इक्वेशन मैंने एक एग्जांपल ली है इक्वेशन की। इसमें हमको दो चीज़ें जाननी है, बेसिस, एक्सपोनेंट्स और Coefficient. ओके, तो सबसे पहले हम इसमें जान लेते हैं कि Base क्या होता है। देखिए Base तो नाम से ही पता चलता है, base of anything is the foundation, right? जहाँ से कोई चीज़ शुरू होती है, नीचे का लेवल जो होता है। तो देखिए इसमें Base क्या है, ये Base है, this is base. Okay, इसमें बेसिस क्या क्या हैं, देखो टू एक्स Base है, वाई Base है, ट्वेंटी Base है। ओके, अब Exponent क्या होता है? Exponent मैंने आपको पहले भी बताया है, वैसे Exponent पावर्स होती हैं। अब देखिए इसमें पावर्स कौन सी कौन सी हैं, देखिए ये इसकी पावर है, टू एक्स की पावर है टू, स्क्वायर है तो ये पावर है, ठीक है। ओके, तो Coefficient क्या होता है, तीसरी चीज हमारे पास आती है Coefficient. Coefficient को मैं लेमैन लैंग्वेज में पड़ोसी कहता हूँ, ठीक है, पड़ोसी, नेबर्स। ओके, आपको क्वेश्चन आएगा कोई भी चीज़ का Coefficient क्या है, जैसे यहाँ पर ये टू एक्स स्क्वायर है, क्वेश्चन आएगा कि एक्स स्क्वायर का Coefficient क्या है, तो हमने देखना है कि एक्स स्क्वायर का पड़ोसी कौन है, टू, फाइन। तो एक्स स्क्वायर का Coefficient क्या हुआ, टू, तो हम लिख सकते हैं कि two is the coefficient of x square. यहां पर अगर आएगा कि y का Coefficient क्या है, तो y का Coefficient देखिए y अकेला है, लेकिन this can be written as one point one dot y, ये जो this is for multiplication, तो इसका मतलब वन वाई है तो वन इसका Coefficient है, ठीक है। ओके, अब हमको ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि टू का Coefficient क्या है, तो टू का Coefficient है एक्स स्क्वायर। यहाँ पर ये हो सकता है कि वन का Coefficient क्या है, वाई, मतलब पड़ोसी। आपने ये कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है कि Coefficient क्या है, it is very well mentioned और क्वेश्चन में भी मेंशन्ड होगा कि इस चीज़ का Coefficient बताओ, ठीक है। तो बिल्कुल you can note down, this is I call it neighbour, तो you can also call it, इसका और कुछ भी मतलब नहीं है, ठीक है। I hope you have understood all these three concepts here. इससे नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर कंसेप्ट्स में, इंट्रोडक्शंस में किसी को कुछ प्रॉब्लम है, can comment me in the comment box, I will revert back. Thank you.